आइए जानें इस चैप्टर में क्या क्या हुआ है। रूहानी हड़बड़ाते हुए उस इंसान का हाथ झपकते हुए कहती है, हमें छोड़िए, हमें दर्द हो रहा है। वो इंसान जैसे ही रूहानी के मुंह से दर्द वर्ड सुनता है वैसे ही वो रूहानी को अपनी सख्त पकड़ से आज़ाद कर देता है। जैसे ही वो रूहानी को छोड़ता है वैसे ही रूहानी उस इंसान की तरफ पलटती है तो उसे देखकर हैरान हो जाती है और हैरानी के हाथ कहती है, हमें लगा ही था कि आप एक आवारा इंसान हो और हमारा ये शक सच्चाई में बदल ही गया। वो इंसान एक डेविल स्माइल के साथ मदहोशी में बोलता है, और जाना तुम्हारी यही अदा तो मुझे पसंद है। रूहानी बोलती है, आपकी शादी तन्वी से होने वाली है, आप बोल क्या रहे हैं, आपको पता भी है। रूहानी के इतना बोलते ही वो लड़का एक तपाक से रूहानी के लिप्स पर अपने लिप्स रख देता है और रूहानी को एकदम डीप और पैशनेट किस करने लगता है। रूहानी उसके ऐसे हरकत से एकदम शॉक्ड थी और वो तो उस किस को ज़रा भी रिस्पॉन्स नहीं कर रही थी, लेकिन वो लड़का बस रूहानी को पागलों की तरह किस किए जा रहा था और उस लड़के के दोनों हाथ रूहानी के नाजुक कमर पर थे जिसे वो उस इंसान के अपने एकदम करीब थी। रूहानी के शरीर के हर एक भाग उस इंसान के शरीर को बहुत अच्छी तरह से स्पर्श कर रहे थे। ऐसे ही लगभग 20 मिनट बाद जब रूहानी को एकदम सांस आना बंद हो गया तो वो लड़का एक झटके में रूहानी को छोड़ देता है। रूहानी उस इंसान के पकड़ के आज़ाद होते ही एकदम गहरी गहरी सांसें भरने लगी और वही वो लड़का जो रूहानी को देखकर बस एक डेविल स्माइल दे रहा था, वही रूहानी और उस इंसान के कुछ दूर पर एक लड़का जो लगभग तेईस साल का होगा वो अभी रूहानी और उस लड़के के बीच अभी जो कुछ भी हुआ उस सब की वीडियो अपने फ़ोन में बनाते हुए कहता है, अब मज़ा आएगा जब विवान ओबरोई की शादी के दिन में ये वीडियो सबको दिखाऊंगा, तब देखूंगा कि तन्वी आखिर विवान ओबरोई के साथ कैसे रहेगी। इतना बोलकर वो लड़का जोर जोर से हंसते हुए वहां से चला जाता है। वही रूहानी जिसकी सांसें अब लाइन में आ चुकी थी इसलिए वो रोनी सी शक्ल बनाकर उस इंसान के सीने में मारते हुए बोलती है, क्या है ये सब विवान ओबरोई, हम तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेंगे। इतना बोलकर रूहानी रोते हुए वहां से अपनी काम से अपने घर के लिए निकल गई। वही वो लड़का और कोई नहीं बल्कि विवान था जिसे रूहानी से अब बेहद मोहब्बत हो चुकी थी और तो और रूहानी विवान की एक जुनून बन गई थी जिसके लिए वो कुछ भी कर सकता है। विवान जाती हुई रूहानी को देखते हुए डेविल स्माइल के साथ अपने होठों को छूते हुए कहता है, ओ जाना एक दिन तो तुम्हें मेरा ही होना है। इतना बोलकर विवान स्माइल करते हुए अपने कमरे में चला गया। विवान अपने कमरे में जाकर माहिर को अपने कमरे में आने को कहा तो कुछ ही पल में माहिर भी वहां आ गया। माहिर के आने के बाद विवान अपनी कोल्ड वॉइस में माहिर से कहता है, रूहानी रायचंद के बारे में पता करो वो कौन है। माहिर सख्ती से कहता है, जी सर। इतना बोलकर माहिर विवान के कमरे से चला गया। वही रूहानी भी अपने घर पहुंच गई। पूरे रास्ते रूहानी आज बहुत हार्ट फील करते हुए गई थी क्योंकि उसके लिए ये एकदम नया था।
अगला दिन हल्दी की रस्म ओबेरोई विला में। आज ओबरोई विला में तन्वी और विवान की हल्दी की रस्म होनी थी, इसलिए पूरे विला को येलो फ्लावर्स से सजाया गया था और येलो लाइट्स भी लगाए गए थे। हल्दी की रस्म मुहूर्त के अनुसार शाम के चार बजे होनी थी और सभी तैयारियां वगैरह करते करते शाम के तीन बज चुके थे। शाम के तीन बजते ही सभी लोग फंक्शन हॉल में इकट्ठा हो गए और सभी गेस्ट भी आ चुके थे। वही आराधना जी विना से कहती है, विना बेटा जाइए तनु को आप ले आइए, अब कुछ ही देर में मुहूर्त का वक्त हो जाएगा। विना बोलती है, जी दादी। इतना बोलकर विना तन्वी को लाने उसके कमरे में चली गई। वही आराधना जी अब वही खड़े माहिर से कहती है, माहिर बेटा आप जाइए विवान को बुला आइए। माहिर बोलता है, जी दादी मैं बुला आता हूँ। इतना बोलकर माहिर भी विवान को बुलाने उसके कमरे में उसे बुलाने चला गया। कुछ ही देर में बिना तन्वी को लेकर फंक्शन हॉल में आई आराधना जी जैसे ही तन्वी को देखती है वैसे ही उसके पास जाकर तन्वी की नज़र उतारते हुए कहती है, हाँ या किसी की नज़र ना लगे। इतना बोलकर आराधना जी तन्वी के नेक पर अपने आंखों से काजल हल्का सा अपनी उंगली में लगा कर लगा देती है। उनके ऐसा करते ही तन्वी आराधना जी के पैर छू लेती है तो आराधना जी भी तन्वी को सदा सुहागन रहो का आशीर्वाद प्रदान कर देती है। उसके बाद विना तन्वी को ले जाकर हल्दी की रस्म के लिए सजे मेज पर बैठा देती है। सभी लोग की निगाहें बस तन्वी पे ही अटकी हुई थी, खास करके वहां मौजूद सभी लड़कों की निगाहें जो तन्वी से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी, क्योंकि सच में आज तन्वी बहुत ही प्यारी लग रही थी। तन्वी ने येलो नेट का लहंगा, गुलाब के फूलों की ज्वेलरी और लाइट मेकअप किया था। आज तो जैसे तन्वी कहर ही धमा रही थी। थोड़ी देर में माहिर भी विवान के साथ वहां फंक्शन हॉल पहुंचा। विवान की हॉटनेस और अट्रैक्टिव लुक को देखकर तो कई लड़कियां वहां बस विवान को देखकर खड़े ही खड़े अपना दिल विवान पर हार गई। विवान को देखकर तो जैसे सभी लड़कियों की सांसें थम सी गई, क्योंकि आज विवान इतना हॉट लग ही रहा था। विवान ने अभी सिर्फ वाइट धोती पहना था और गले में रुद्राक्ष की माला, पैरों में जूती भी थी जिसमें वो और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा था। इधर तन्वी जिसकी निगाहें अभी तक विवान पर नहीं गई थी वो तो बस बार बार किसी को कॉल करने में लगी हुई थी, लेकिन शायद उसका कॉल लग नहीं रहा था, इसी कारण वो अभी भी बस लगातार कॉल किए जा रही थी। ऐसे ही लगभग दस बार कॉल लगाने के बाद तन्वी जिसे कॉल कर रही थी उसका कॉल लग गया। कॉल लगते ही तन्वी हड़बड़ाते हुए बोलती है, रूही क्या हुआ तुझे, तू मेरा कॉल क्यों नहीं पिक कर रही थी, तू ठीक तो है? वो लड़की रूहानी है जिसे तन्वी बार बार कॉल कर रही थी। रूहानी कहती है, कुछ नहीं यार, वो हमारे फ़ोन में नेटवर्क नहीं था। तन्वी, ओ हम तो डर ही गए थे, वैसे तू अभी तक आई नहीं है, अब हमारे हल्दी के रस्म के लिए मुहूर्त का वक्त भी हो रहा है, जल्दी आ तू वरना हम रस्म नहीं करेंगे। रूहानी एक गहरी सांस भरते हुए कहती है, हम नहीं आ पाएंगे। इतना बोलते ही रूहानी की आंखों में आंसू के कुछ बूंद टपक गए और उसकी हल्की सिसकियां भी निकल पड़ी जिसे तन्वी भी सुन पा रही थी।
तन्वी घबराते हुए बोलती है, क्या हुआ है तुझे, तू रो क्यों रही है, सब ठीक तो है? रूहानी थोड़ा शांत होते हुए बोलती है, हम सब ठीक है, वो मेरी आंखों में कुछ चला गया था, वैसे हम तो अब नहीं आ पाएंगे। तन्वी पक्का तू ठीक है ना, और हम तू आ रही है, अगर तू नहीं आएगी तो हम हल्दी की रस्म नहीं करेंगे। रूहानी बात समझ, तनु एक बहुत क्रिटिकल पेशेंट है जिसका ऑपरेशन अभी करना है और तुम्हें तो पता ही है हम डॉक्टर्स के लिए पहले उसका काम उसके बाद कुछ भी। तन्वी बात तो सही पर रूहानी पर वर कुछ नहीं, चल अब हम रखते हैं। इतना बोलकर रूहानी कॉल कट कर देती है और फिर से उसके आंखों में हल्के आंसू झलक जाते हैं और वो अपने आंसुओं को पोंछते हुए फिर से कहती है, आज हमने पहली बार तुमसे झूठ कहा है पर ये हमारी मजबूरी है, हम उस विवान ओबरॉय के सामने अब नहीं आ सकते हैं और ना ही हम तुम्हारी शादी उस विवान ओबरॉय के तोड़ सकते हैं। ये अजीब कश्मकश में पड़े हुए हैं हम और हम कुछ कर भी नहीं सकते। शुश। दरअसल रूहानी ओबरोई विलास सिर्फ और सिर्फ विवान की वजह से नहीं जा रही थी। विवान ने कल रात को रूहानी से जो कुछ भी कहा और उसके साथ जो कुछ भी किया था वो सब रूहानी को हिलाकर रख देने वाला था और वो जैसी भी थी एक सेल्फ इंडिपेंडेंट थी, लेकिन कल विवान की हरकत से वो पूरी तरह सहम गई थी। इधर ओबरोई विला में तन्वी ने रूहानी से जो भी भी बात किया था वो सारी बातें तन्वी के ही बगल में बैठे विवान ने सब कुछ सुन लिया था और उसे तन्वी की बातों से ये तो पता चल ही चुका था कि आज हल्दी की रस्म में रूहानी नहीं आने वाली है और ये बात विवान को अंदर तक झंझोर कर देती है और वो साइड से तन्वी का फ़ोन ले लेता है और वहाँ से बाहर जाने ही वाला था कि तन्वी उसका हाथ पकड़कर रोकते हुए बोलती है, विवान आप कहाँ जा रहे हैं? विवान कोल्ड वॉइस में कहता है, बस टू मिनट में आता हूँ, कुछ काम है। विवान इतना बोलता ही है कि एक औरत हंसते हुए बोलती है, अरे तन्वी बेटा अभी जाने दो, वैसे भी शादी के बाद तो विवान तुम्हारे ही पास रहेगा। दूसरी औरत हमम हम्मा उनके इतना कहते ही वहां मौजूद सभी लोग हंसने लगे। वही तन्वी जो बुरी तरह शर्मा गई और विवान जिसके चेहरे पर गुस्सा साफ झलक रहा था। आराधना जी विवान के गुस्से को अच्छी तरह देख पा रही थी और वो ये भी जानती थी कि उन्हें ही कुछ करना होगा, इसलिए वो बीच में टपकते हुए बोलती है, आप सब शांत हो जाइए और विवान बेटा आपको क्या काम है, आप वो काम पूरा करके जल्दी आइए मुहूर्त से पहले। आराधना जी के इतना कहते ही विवान वहां से अपने कमरे में चला गया और वहां जाकर तन्वी के फ़ोन से रूहानी का नो अपने फ़ोन में लेकर रूहानी को कॉल करने लगा। रूहानी एक अननोन नो देख तुरंत कॉल पिक कर लेती है क्योंकि उसे लगता है कि शायद कोई पेशेंट या उसका कोई ऑफिस क्लाइंट होगा। यही सोचकर रूहानी कॉल पिक करती है और अपनी कोयल जैसी मधुर आवाज़ में कहती है, लू रूहानी स्पीकिंग। रूहानी की मीठी कोयल जैसी आवाज़ सुनकर तो जैसे विवान के दिल को जन्नत मिल गई हो और वो अपने कोल्ड वॉइस में कहता है, ओ जाना तुम्हारी ये आवाज़ तो किसी दिन मुझे पागल ही करके मानेगी। विवान की आवाज़ सुन रूहानी घबराते हुए बोलती है, कौन है आप और हमसे क्या काम है?
विवान काम नहीं मोहब्बत है तुमसे, जुनून हो तुम मेरा। रूहानी अब पहचान चुकी थी कि वो और कोई नहीं बल्कि विवान ही है, इसलिए वो थोड़ा डरते हुए बोलती है, आपको एक बार में समझ नहीं आती है, आपकी शादी तन्वी से हो रही है जो आप हमारे पीछे पड़े हुए हैं, क्या दुश्मनी है आपकी हमसे। विवान फिर से अपनी कोल्ड वॉइस में एकदम मदहोशी के साथ बोलता है, ओह जाना, दुश्मनी नहीं मोहब्बत, इश्क है तुमसे और ये तुमसे ही रहेगा। रूहानी लेकिन हम आपसे नहीं बल्कि आरुष से मोहब्बत करते हैं। Audio by Sakil J X शून्य सात। रूहानी और विवान की अनोखी हल्दी। विवान जैसे ही अंशा के मुंह से ये सुनता है कि वो किसी आरुष नाम के लड़के से प्यार करती है तो ये सुन विवान जैसे तो एक पल के लिए एकदम से बौखला उठता है और वो गुस्से में रूहानी से बोलता है, क्या कहा, एक बार बोल दिया, दोबारा से बोलने की कोशिश भी करना, तुम सिर्फ मुझसे विवान ओबरोई से प्यार करोगी। रूहानी इठलाते हुए बोलती है, हमें आपसे पूछने की ज़रूरत नहीं है कि हम किससे प्यार करेंगे, समझे, और हम हम आ रहे हैं अपने आरुष के साथ अपनी फ्रेंड की हल्दी में। इतना बोलकर रूहानी गुस्से में कॉल कट कर देती है। इधर विवान जो गुस्से से लाल पीला हो रहा था क्योंकि वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था कि उसकी जाना ने उसके रहते हुए कहा कि वो किसी और से प्यार करती है, लेकिन फिर कुछ सोचकर विवान के चेहरे पर एक डेबल स्माइल आ गई और वो अपने कमरे से फंक्शन हॉल में आकर तन्वी के बगल में बैठ गया। इधर रूहानी जो तुरंत किसी को कॉल करती है और अभी विवान से उसकी क्या बात हुई वो सारी बात बताती है और कहती है, आरुष चलो ना प्लीज़, वैसे भी दादी के आने के बाद हमारी शादी तो होने ही वाली है। आरुष नर्म आवाज़ में बोलता है, ठीक है रूही, तुम तैयार हो जाओ, मैं आपके घर आता हूँ, उसके बाद हम दोनों साथ में चलेंगे, वैसे भी तुम मेरी होने वाली पत्नी है। रूहानी खुश होते हुए बोलती है, thank you Aarush. इतना बोलकर रूहानी कॉल कट कर देती है और फिर जल्दी से अपनी मेकअप आर्टिस्ट रूमी जो अभी रूहानी के ही घर में आई थी उससे कहती है, आज हमें ऐसा तैयार करना जो हमें आरुष देखे तो उसकी निगाहें कहीं और जाने का नाम ना ले। रूमी बोलती है, आप उसकी फिक्र मत करिए मैम। इतना बोलकर रूहानी को रूमी तैयार करने लगती है। रूहानी और आरुष एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करते हैं और उनकी शादी भी अगले एक महीने के अंदर जब कमिया जी अपनी तीर्थ यात्रा समाप्त करके आएंगी तब होनी है। आरुष, रूहानी और तन्वी तीनों स्कूल टाइम फ्रेंड थे, लेकिन अब रूहानी और आरुष का रिश्ता दोस्ती से अलग प्यार का था। आरुष खुराना जो अब एक वर्ल्ड का एक बहुत ही फेमस बिजनेस टाइकून था, आरुष अपने डैड के बिजनेस को संभाल रहा था, पर जब से आरुष ने खुराना इंडस्ट्रीज़ को संभालना शुरू किया था तब से खुराना इंडस्ट्रीज़ का औहदा ही कुछ और था, क्योंकि आरुष ने बिजनेस को संभाला ही इतने अच्छे से था। खुराना इंडस्ट्रीज़ और आरुष खुराना का नाम अब वर्ल्ड के टॉप टेन के फोर नो में आता है। कुछ ही देर में आरुष रूहानी के घर पहुंचता है तो देखता है कि रूहानी अपने घर के बाहर ही खड़ी होकर आरुष के आने का इंतज़ार कर रही है। जैसा रूहानी ने कहा था जस्ट वैसा ही जैसे ही आरुष रूहानी को देखता है तो बस एक टक देखता है रह जाता है।
रूहानी सच में आज बहुत की खूबसूरत लग रही थी। रूहानी ने येलो क्रिप्स साड़ी और कानों में येलो झुमके, पैर में येलो जूती, चेहरे पर लाइट मेकअप और लंबे काले घने बाल जो खुले थे। ये हया आज रूहानी तो पूरी ही कयामत लग रही थी। आरुष को ऐसा खुद को घूरता देख रूहानी अपनी चुटकी बजाते हुए बोलती है, कहाँ खो गए। रूहानी के चुटकी बजाने पर आरुष होश में आता है और कहता है, कहीं नहीं, वैसे बहुत प्यारी लग रही हो तुम। रूहानी शर्माते हुए बोलती है, thank you अन तुम भी बहुत अच्छे लग रहे हो। आरुष रूहानी की तरफ देखते हुए बोलता है, चले। इतना बोलकर आरुष रूहानी के लिए खुद से का का दरवाज़ा खोलता है। फिर रूहानी का के अंदर बैठती है और आरुष भी अपनी सीट में आकर बैठता है। उसके बाद दोनों ओबरोई विला के लिए निकल जाते हैं। रूहानी पूरी रास्ते बस आरुष को ही निहारे जा रही थी और ये बात आरुष भी बहुत अच्छी तरह से नोटिस कर रहा था और रूहानी एक स्माइल पास कर रहा था। आरुष भी किसी से कम नहीं लग रहा था। उसने येलो कुर्ता और वाइट धोती पहनी थी जिसने में उसकी मस्क्यूलर बॉडी काफ़ी हॉट लग रही थी। लगभग 20 मिनट बाद रूहानी और आरुष ओबरोई विला पहुंचते हैं। अब मुहूर्त का वक्त हो चुका था। रूहानी और आरुष ओबरोई विला के अंदर जाते जहां तन्वी और विवान की हल्दी की रस्म होने वाली थी वो वहां जाते हैं और साइड में खड़े हो जाते हैं। विवान की नज़र रूहानी पर चली गई थी, लेकिन तन्वी ने अभी तक नहीं देखा था कि रूहानी और आरुष भी आए हैं। उसे तो रूहानी ने मना कर दिया था कि वो आज नहीं आएगी। इधर आराधना जी जो तन्वी और विवान के सर पर अपना हाथ फेरते हुए बोलती है, बेटा मुहूर्त का वक्त हो गया है, अब आप दोनों एक दूसरे को सबसे पहले सगुन हल्दी लगाए। क्यों पंडित जी, हम सही बोल रहे हैं ना? पंडित जी कहते हैं, जी बिल्कुल, पहले वर वधू एक दूसरे को शगुन की हल्दी लगाएंगे। पंडित जी के कहने पर तन्वी और विवान दोनों अपने अपने हाथों में शगुन के हल्दी का लेप ले लेते हैं और विवान माहिर को कुछ इशारा करता है तो माहिर रूहानी के पास खड़ा होकर रूहानी के पैर में अपना पैर फंसा देता है, जिससे रूहानी का बैलेंस बिगड़ता है और वो सीधे विवान के ऊपर गिरते हैं। गिरने की वजह से विवान के हाथ से रूहानी के हाथ, पैर और चेहरे पर शगुन की हल्दी लग गई। विवान और रूहानी ऐसे ही एक दूसरे की बाहों में थे। वही आरुष जो रूहानी को विवान की बाहों में देख जल रहा था, वही तन्वी जिसे रूहानी की फिक्र हो रही थी कि कहीं गिरने की वजह से उसे चोट तो नहीं लगी। ऐसे ही कुछ पलों के लिए तो विवान रूहानी को ही देखने में खोसा गया। वही रूहानी जो अब विवान की बाहों से उठने की कोशिश कर रही थी, रूहानी के हाथ और चेहरे पर भी हल्दी थी। रूहानी उठती है तो रूहानी का गाल विवान के गाल को टच होता है, जिससे दोनों के मन में एक अलग सा एहसास पनप रहा था। और तो और गाल टच होने की वजह से रूहानी के गाल से विवान के गाल पे भी शगुन की हल्दी लग गई और रूहानी के हाथ से विवान के पैर में हल्दी लग गई। रूहानी जैसे ही विवान की गोद से उठती है वैसे ही सभी औरतें एक दूसरे से बातें करते हुए कहती है, अरे ज़रा देखो तो हल्दी होनी थी तन्वी के साथ पर हो गई इस लड़की के साथ।
दूसरी औरत बोलती है, हम और ये यो एक तरह से अपशगुन है आराधना जी, हम क्या कहते हैं कि इस लड़की का यहाँ होना ही अपशगुन होगा। फिर से एक औरत बोलती है, सही बात है आराधना जी, अब आपके घर का मैटर है, पर अपने भी अभी देखा कि किस तरह ठीक मुहूर्त पर अभी तन्वी और विवान की हल्दी की जगह इस लड़की की हल्दी हो गई। अब रूहानी को सभी की बातों पर शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। वही विवान जिसे जैसे कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा था, वो बस अपनी मुट्ठियों की भिचे बैठा हुआ था और उसके चेहरे पर एक जंग जीतने वाली मुस्कान तैर रही थी। और इधर तन्वी जिससे रूहानी के लिए बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि वो जानती थी कि रूहानी ने कुछ भी जानबूझकर नहीं किया है। और इधर आरुष जो जलन के मारे जला भुना जा रहा है, हालांकि वो जानता था कि ये अभी जो कुछ भी हुआ है वो सब एक एक्सीडेंट था। आराधना जी जब देखती है कि अब सभी कुछ हद से ज़्यादा बोल रहे थे इसलिए वो चित्ते हुए बोलती है, चुप हो जाइए आप सब, बहुत हो गया अब आप सबका जो भी हुआ ये सब एक एक्सीडेंट था और आपको हमारे घर के मामलों में घुसने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम सब देख सकते हैं। और एक बात, अभी इसी वक्त तन्वी और विवान की हल्दी होगी। आराधना जी की बात सुनकर अब सभी के चेहरे पर एक अलग सी जंग हारने वाली उदासी आ गई और सबके मुंह पे तो जैसे ताला ही लग गया था। उसके बाद तन्वी और विवान की हल्दी की रस्म हुई और फिर धीरे धीरे सभी गेस्ट भी चले गए। वही रूहानी जो वॉशरूम में थी और अपने हल्दी लगे चेहरे को रगड़ कर धोने लगी और चिते हुए बोलती है, हमें नफरत है उस इंसान के हर एक निशान से, हमें नफरत है उसके चेहरे से, हमें नफरत है विवान ओबरोई से, हम जितना उस इंसान के पास नहीं जाना चाहते हैं पर पता नहीं कैसे चले ही जाते हैं। इतना बोलते ही रूहानी के आंखें लाल होकर नम हो गई कि तभी उसे उसके कमर पर किसी के हाथ आने का एहसास हुआ तो वो उस हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोलती है, आरुष तुम आ गए, हम तुम्हें ही याद कर रहे थे। वो लड़का अपनी कोल्ड वॉइस में एक गहरी मुस्कान के साथ बोलता है, हम्मा मैं आ गया जाना। रूहानी जैसे ही उस आवाज़ को सुनती है वैसे ही जल्दी से उसका हाथ झटका मारते हुए पीछे मुड़ती है तो हैरान रह जाती है और वो हैरानी के साथ बोलती है, आप यहाँ? वो लड़का बोलता कोल्ड वॉइस में है, हम्मा मैं तुम्हारे चाहने वाला मेरी जाना। रूहानी बोलती है, हमने कितनी बार कहा है हमें आपसे नफरत है, नफरत विवान ओबरोई। इतना बोलकर रूहानी वॉशरूम से बाहर आ जाती है। वही विवान जो रूहानी को जाता देख एक भयंकर मुस्कान दे रहा था और कहता है, एक दिन ये नफरत इश्क में जरूर बदलेगा मेरी जाना। इधर रूहानी जो आरुष और तन्वी के पास जाती है, आरुष और तन्वी दोनों साथ में ही लिविंग एरिया में थे। रूहानी उनसे बोलती है, तन्वी हम चलते हैं। तन्वी बोलती है, अच्छा एक बात बता, तू तो नहीं आने वाली थी फिर? रूहानी थोड़ा अटकते हुए बोलती है, वो हमारा वो ऑपरेशन जल्दी ही गया तो हम आ गए। तन्वी चल अच्छा किया, वैसे एक बात बताओ तुम दोनों हमें तुम शादी कब कर रहे हो? आरुष और रूहानी साथ में बोल पड़ते हैं, दादी के तीर्थ यात्रा से आने के बाद। तन्वी मुस्कुराते हुए बोलती है, चलो बढ़िया है, अब तुम दोनों जाओ, हमें भी अब नींद आ रही है।
उसके बाद रूहानी और आरुष ओबरोई विला से निकल गए। पहले आरुष रूहानी को उसके घर छोड़ता है, फिर अपने घर चला जाता है। इधर ओबरोई विला में विवान के कमरे में विवान सोफे पर बड़े ही शान के साथ बैठा हुआ था और उसके सामने माहिर खड़ा था। विवान सख्त आवाज में माहिर से कहता है, क्या इन्फॉर्मेशन है बताओ। माहिर बोलता है, सर रूहानी मैम का पूरा नाम रूहानी रायचंद है। रूहानी मैम एक डॉक्टर और बिजनेस टाइकून है। रूहानी मैम रायचंद इंडस्ट्रीज की ओनर भी है। रूहानी मैम के फैमिली में सिर्फ उनकी दादी काम्या रायचंद है और रूहानी मैम की शादी एक महीने बाद उनकी दादी के तीर्थ यात्रा से वापस आने के बाद उनके बचपन के फ्रेंड आरुष खुराना से होने वाली। ये सारी बातें माहिर एक सांस में बस कहे जा रहा था। वही विवान माहिर की बात पर अपने ठंडे आवाज में बोलता है, अच्छा तो ये बात है। माहिर थोड़ा हिचकिचाते हुए बोलता है, नहीं सर, और एक बात है जिसे आपको जानना बहुत ज़रूरी है। विवान अपनी दोनों आईब्रोज जोते हुए बोलता है, क्या बात है, सीधे सीधे कहो। माहिर थोड़ा अटकते हुए बोलता है, वो sir Ruhani ma'am Vikrant Raichand sir की बेटी और तन्वी मैम की जुड़वा बहन है और ये बात शायद तन्वी मैम और रूहानी मैम को भी नहीं पता है कि वो दोनों बहन है। माहिर की बात एकदम शॉकिंग थी। एक पल के लिए तो विवान भी माहिर की तरफ एक शॉकिंग रिएक्शन के साथ देखता है और बोलता है, तुम क्या बोल रहे हो, तुम्हें पता भी है? माहिर बोलता है, जी सर, आप ही याद कीजिए जब आप चार साल के थे तब विक्रांत सर और आपके डैड माफिया किंग कहलाते थे और उसी वक्त विक्रांत सर की दो जुड़वा बेटी हुई थी और उसके बाद क्या हुआ था ये आपसे बेहतर और कौन ही जान सकता है।